देश भर में बने मौसमी सिस्टम, पच्छिम मद्या और उससे सते दच्छन पच्छिम अरब सागर पर बना गहरा कम दवाब का छेत्र कमजोर होकर कम दवाब का छेत्र बन गया है, संबन चकरवाती परी संचरा, मद्या शोब मंदल इस्तर तक पैल रहा है इसका प्रभाव भारत की मुख्य भूमी पर नग्रिय होगा, अरब सागर के ऊपर कम दवाब के छेत्र से जुड़े चकरवाती परी संचराण से एक द्रफ रेखा, उत्री महारास्टर तक फैली हुई है बंगाल की खारी से सतय दच्छन, पुर्व छेत्र पर एक चकरवाती हवाओ का छेत्र बना हुआ है कल तक इसके प्रभाव से एक कम दवाब का छेत्र बनने की संभावना है और यह पच्छिम उत्तर, पच्छिम में तमिलनाडू तट की ओर बढ़ जाएगा पिछले 24 घंटों के दोरान देश भर में हुई मौसमी हलचल पिछले 24 घंटों के दोरान तट्या आंत्र प्रदेश, तमिलनाडू केरल के कुछ हिस्सों, अंत्रेक करनाटक के कुछ हिस्सों पिछले 24 घंटों के दोरान मौसम की संभावित कतिविदी अगले 24 घंटों के दोरान अंडवान और निकोबार्दी, समू, तट्या, आंत्र प्रदेश, करनाटक के कुछ हिस्सों और तमिलनाडू में एक या दो इस्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश के साथ एक दो इस्थानों पर तेज बारिश हो सकती है केरल, टैलंगाना के कुछ हिस्सों, मराटवाला के अलग-अलग हिस्सों, कोंकर और गोवा के कुछ हिस्सों और मध्यम महरास्टे में हल्की बारिश के साथ कहीं-कहीं मध्यम बारिश हो सकती है दच्छन, छतिरगर, और दिशा के कुछ हिस्सों, लक्षदी, परुणाचर, प्रदेश, असम के कुछ हिस्सों और नागा लेंड में हल्की बारिश संभव है हर्याना और राजिस्थान के कुछ हिस्सों में शीत, लहर की इस्थिती की संभावना है उत्तर पच्छमी, भारत और मध्य भारत के कुछ हिस्सों में न्यूर्टम, टापमान में 2-3 डिगरी सेल्सियस की गिरावट आ सकती है